इस क्वेश्चन में कह रखा है कि if the angle of elevation of a tower from a distance of 100 root three metre from its foot is 60 degree. समझिए यहाँ पे कि एक टावर यहाँ पे ऐसे दे रखा है और इसके फुट से 100 रूट थ्री मीटर के डिस्टेंस से इसका एंगल ऑफ एलिवेशन जो इसका टॉप का ये आपका 60 डिग्री गिवन है, ठीक है। Then the value of H by thirty का पूछ रखा है कि एच बाई थर्टी क्या है। यहाँ पर एच क्या है, इसका ये हाइट है, एच क्या है यहाँ पे इसका हाइट है। सपोज मान लीजिए ट्रायंगल आपका ए बी सी, तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में कौन सा रिलेशन बनेगा, perpendicular by base. Perpendicular by base क्या होता है, P by B tan sixty लगा सकते हो आप यहाँ पे, को tan sixty equal to H by hundred root three. तो टेन सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, root three, root three by one लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो H by hundred root three cross multiply कीजिएगा एच का मान तो कितना आ जाएगा, एच का वैल्यू आ जाएगा आपके पास तीन सौ। रूट थ्री में रूट थ्री से मल्टीप्लाई कीजिएगा थ्री एंड हंड्रेड मल्टीप्लाई कीजिएगा थ्री हंड्रेड, ये आपका एच का वैल्यू कितना आ गया थ्री हंड्रेड मीटर। आपसे पूछा है कितना, एच बाई थर्टी का वैल्यू, एच बाई थर्टी का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ पे आपका तीन सौ बाई में तीस, ये कैंसिल होगा टेन टाइम्स में, यानी कि टेन। आप यहाँ पे लिख सकते हो कि एच बाई थर्टी जो आपने पूछ रखा था मीटर में, ये आपका कितना आ गया टेन मीटर, यही इसका आंसर हो जाएगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, see you, thank you. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए।